हे एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel CHS JNV study capital पर। आज मैं आपको एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं कि आपको सुनना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप class ninth CHS entrance exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मतलब आपका सपना है कि आप class ninth CHS central Hindu school से पढ़ें, तो आपके लिए थोड़ा ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, देखो भाई, कई बच्चों के लगातार क्वेश्चन थे, इस वजह से मुझे वीडियो बनाना ही पड़ा। बेसिकली क्वेश्चन ये है कि सर मैं एट्थ स्टैंडर्ड में हूं, किस तरह से मैं प्रिपेयर करूं कि मेरा नाइन्थ स्टैंडर्ड में सीएचएस में हो जाए। एट्थ का एग्जाम मैं बोर्ड एग्जाम की तैयारी करूं, यानी कि बोर्ड एग्जाम तो नहीं, बेसिकली एट्थ के ईयरली एग्जाम की प्रिपरेशन करूं या मैं सीएचएस की प्रिपरेशन करूं। बहुत कंफ्यूजन है। चूंकि देखो, अगर आप बड़े लेवल पे सोच रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत छोटी बात होगी, लेकिन आप अगर उस लेवल पे सोचते हैं कि हाँ भाई मैं क्लास एट्थ स्टैंडर्ड में हूं, क्योंकि ये वीडियो कई पेरेंट्स देखते हैं, तो पेरेंट्स अपने अप्रोच के हिसाब से बच्चों की अप्रोच लगाते हैं। मैंने भाई कई बार कहा है भाई कि अगर आपको बच्चों से निपटना है तो आपको बच्चों के लेवल पे आके सोचना पड़ेगा। क्योंकि मुझे याद है, आज भी याद है, जब मैं क्लास सिक्स स्टैंडर्ड में था, मैं या मैं बात करूं फिफ्थ स्टैंडर्ड की, जब मैं फिफ्थ स्टैंडर्ड में था तब भी मुझे डर लगता था कि सिलेबस बड़ा है, तब भी मुझे डर लगता था कि मैं फर्स्ट कैसे आऊंगा, तब भी मुझे डर लगता था कि कहीं मैं फेल ना हो जाऊं। हालांकि स्कूल में ऐसा तो नहीं कि फेल कर देते, लेकिन फिर भी एक डर लगा रहता था कि कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि टीचर्स सीबीएसई बोर्ड के हों या कहीं किसी की बोर्ड के हों, एक डर बना के रखते हैं बच्चों के अंदर कि अगर तुम अच्छा नहीं किया तो फेल कर दिए जाओगे। तो सिक्स सेवन एट स्टैंडर्ड यानी कि सोचो बारह से तेरह साल के बच्चों की क्या थिंकिंग कैपेबिलिटी होगी, वो क्या सोचेंगे। तो वही आज मैं बात करने वाला हूं। अगर आप भी प्यारे बच्चे हैं हमारे, छोटे छोटे नन्हे मुन्ने पढ़ाई कर रहे हैं एट्थ स्टैंडर्ड में और चाहते हैं कि क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड में आप भी सीएचएस में पढ़ें, तो देखो यार, एट्थ का syllabus is important for you. ठीक है, लोगों को लगता है ये मिथ है कि अगर आप क्लास नाइन्थ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो you will have to learn more sufficient classes than class eighth of class ninth classes. मतलब कि क्लास नाइन्थ के अलावा कुछ चीजें, सॉरी क्लास एट्थ के अलावा कुछ सफिशिएंट चीजें पढ़नी पड़ेंगी जो कि क्लास नाइन्थ की हैं। तो मैं बता दूं ये टोटली पूरा का पूरा मिथ है, ये बहुत गलत है। अगर आप क्लास नाइन्थ की तैयारी कर रहे हैं तो then you have to learn only only and only the syllabus of class eight standard and seventh standard. अब मैं थोड़ा सा एक चीज रिलेट करके बताना चाहूंगा। अगर आपको क्लास सेवेंथ में अगर आप हैं, सॉरी क्लास एट्थ में अगर आप हैं, आपको एक बात याद है, आपने जो फ्रैक्शन पढ़ रखे थे, मैं मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूं, आपने जो फ्रैक्शन पढ़ रहे थे वो कहां से आपने सीखा था? वो डेफिनेटली आपने सीखा था क्लास सेवेंथ से। और क्लास सेवेंथ में जो आप फ्रैक्शन पढ़ रहे हैं उसका जो छोटा छोटा पार्ट सीखे थे वो सीखे थे आप क्लास सिक्स से। देखो मैं बताऊं, बेसिकली क्लास सिक्स में बताया जाता है आपको एक फ्रैक्शन क्या होता है, समथिंग बटा something is your fraction. Seventh में आके आपको टाइप्स ऑफ फ्रैक्शन बताए जाते हैं।
एट्थ में आके टाइप्स के साथ में आपको कुछ और कॉम्प्लेक्स फंक्शन दे देंगे, उसको आपको बनाना पड़ेगा सिंपल फ्रैक्शन। तो कई सारी कंडीशंस वहां पे बढ़ जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं फिर से बात करूं मैथमेटिक्स की, क्लास सिक्स्थ में आपको बताया जाता है रैशनल नंबर, रैशनल नंबर। तो क्लास सिक्स में आपको डायरेक्टली रैशनल नंबर नहीं बताया जाता, वहां पे आपका रियल नंबर टॉपिक होता है, रियल नंबर से रैशनल नंबर आपका आ जाता है। अगर आप क्लास सेवेंथ में आ रहे हो तो वहां पे आपका रैशनल नंबर बताया जाता है, रैशनल नंबर, लेकिन एक डेफिनेशन बता के क्या होता है रैशनल नंबर ओवरव्यू बता दिया जाता है। लेकिन जब वही आप क्लास एट्थ में आते हो तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ जाते हैं रैशनल नंबर पे। तो ये चीजें होती है। बेसिकली आता क्लास एट्थ का है लेकिन रिलेट करता है वो सिक्स और सेवंथ से, है ना? यही बात है ना भाई, बताओ तुम भी बताओ, वही होता है ना? हाँ भैया भी कह रहे हैं, एकदम सही बात है सर। तो अगर आप भी क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हो तो भाई अगर आप क्लास एट्थ की तैयारी कर रहे हैं, नाइन्थ में पढ़ना चाहते हो और एट्थ की तैयारी कर रहे हो, तो मतलब आपका एट्थ का सिलेबस तो कवर करना गिरना पड़ेगा। अब अगर इन केस आपका क्लास सिक्स्थ में और सेवेंथ अगर आपका वीक है, बहुत वीक है, तब इस सिचुएशन में आपको चाहिए ज्यादा गाइडेंस, मोर गाइडेंस और more extra classes. More guidance के साथ में आपको चाहिए मोर एक्स्ट्रा क्लासेस, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपका बेस क्लियर है then very good. Eighth standard में क्या होता है, अगर आप CHS CLASS 9th में तैयारी करो तो मैं बता दूं डिफिकल्ट होता है क्लास नाइन्थ में एडमिशन लेना in comparison to class eleventh में एडमिशन लेना, क्योंकि एट्थ के कुछ जो मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स आते हैं ना, वो मैथमेटिकल प्रॉब्लम थोड़े से रीजनेबल हो जाते हैं, रीजनिंग वाले क्वेश्चन कुछ इसमें उठ जाते हैं, ठीक है, तब आपके लिए थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो मैथमेटिक्स में तो मैं बात करूं आपको मेहनत ज्यादा करने की जरूरत है। बाकी मेरा सब्जेक्ट है साइंस, साइंस में आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, लिमिटेड चीजें हैं, मैं आपको सारी चीजें बता दूंगा, आपका हो जाएगा। मैथ में थोड़ी मेहनत करने की जरूरत है, लेकिन साइंस में भी ऐसा नहीं कि उसको हल्के में ले लेना है ना बच्चा ना। देखो भाई, तो आपको ये सारी चीजें कवर करनी ही करनी पड़ेगी। अगर आप पेरेंट्स हैं तो बच्चे को कहिए कि क्लास एट्थ का सिलेबस रैप अप करे अच्छे से। क्लास सिक्स और सिलेबस के बेस अगर नहीं क्लियर है तो भाई बेस उसका पूरा क्लियर कराइए। अगर आप पेरेंट्स हैं तो अगर आप चाहते हैं कि बच्चा का भविष्य बने, बच्चा आके वाराणसी में सेंट्रल हिंदू स्कूल में पढ़े, तो भाई कराना पड़ेगा आपको, ठीक है, मेहनत करानी पड़ेगी। और अगर आप नहीं करा पा रहे तो आप सारी जिम्मेदारी हम पे दे सकते हैं। Study Capital का पूरा परिवार बहुत कम नॉमिनल फी में पढ़ा रहा है ऑनलाइन, और नॉमिनल फी पे ही इंडिया के सबसे कम फी पे ऑफलाइन भी पढ़ा रहे हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि भाई हम ना नॉमिनल फी दे सकते हैं ऑनलाइन की, ना नॉमिनल फी दे सकते हैं ऑफलाइन की, तो आप इसे यूट्यूब पे बने रहिए। यूट्यूब पे लेकिन एक चीज मैं बता दूं, लॉस होता है हमारी कनेक्टिविटी का, हम कनेक्ट नहीं कर पाएंगे आपसे। आपके ऊपर पूरा हंड्रेड परसेंट श्योरिटी हो जाएगी आपका सिलेक्शन होता है कि नहीं होता है। पढ़ना आपको पड़ेगा हंड्रेड परसेंट श्योर कंटेंट, चूंकि टॉप फैकल्टीज यहाँ पे है तो टॉप कंटेंट यहाँ पे आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आप कितना यूटिलाइज कर रहे हैं फिर डिपेंड आप पे करेगा, वहां पे हमारी गारंटी नहीं होगी। लेकिन अगर आप ऑफलाइन सेंटर पे आते हैं, ऑनलाइन सेंटर पे आते हैं, तो वहां पे हम गारंटी ले सकते हैं कि सिलेक्शन आपका होगा ही होगा।
तो आपके हाथों में है कि अगर आपका वीक है भाई सिक्स और सेवन तो जल्दी से एनरोल हो जाओ। क्लासेस चल रही हैं, सीक्वेंस से विद इन टू और थ्री डेज स्टार्ट हो जाएंगी। पच्चीस सितंबर से रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएगा, तो आ जाओ जल्दी से क्लासेस स्टार्ट कर लो अपनी। और अगर नहीं चाहते हैं आप कि आपका बेस क्लियर है, फिर आप क्लास एट्थ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो एक काम करिए, बैच इनरोल करिए। क्योंकि एक महीने या दो महीने के सेशन के बाद, चूंकि ओवरऑल अभी दस महीने नौ महीने बचे हुए हैं, तो इसमें एक दो महीने के बाद पूरे सात से आठ महीने हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्या करने वाले हैं, फुल ऑन प्रिपरेशन मोड में जाने वाले हैं, फुल ऑन प्रिपरेशन मोड में जाने वाले हैं, जिसमें हम लोग कई सारे पहले सिलेबस तो कवर करेंगे ही, उसके बाद कई सारे यानी कि दस से लेके जितने मैक्सिमम से मैक्सिमम दस ग्यारह बारह जितने साल के हमें क्वेश्चन पेपर मिल सकेंगे, हम उतने साल के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले हैं, ठीक है, बहुत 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 ज़्यादा। और ये मेहनत आपको इतने प्यार से कराई जाएगी कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपकी मेहनत भी हो जाएगी। क्यों इतने दावे से कह सकता हूं कि पिछली बार हमने सिर्फ, आपको पूरा ओवरव्यू बताता हूं, पिछली बार हमने सिर्फ दो महीने तक क्लासेस ली थी, दो महीने तक क्लासेस चलाई थी। ये क्या क्लास का नाम था, क्या इस क्लास का बैच का नाम था? हाँ, सिलेक्शन बैच, ऐसा कुछ करके एक सिलेक्शन बैच था, जिसमें हमने क्या किया था कि सात सौ बच्चे शायद इनरोल थे, हाँ अप्रॉक्स ऐसे सात सौ बच्चे जो है स्टूडेंट्स इनरोल थे हमारी बैच में। तो इस सात सौ स्टूडेंट्स में से आज कम से कम अगर आप सीएचएस में जाके देखेंगे तो मैक्सिमम बच्चे जो वहां पे अवेलेबल हैं सीएचएस में, मैं सीएचसीएस और सीएचबीएस की बात मिला के बता रहा हूं और नाइन्थ इलेवेंथ की बात मिला के बता रहा हूं, तो वहां पे तीन सौ से ज्यादा बच्चे, तीन सौ से ज्यादा बच्चे रजिस्टर्ड एकदम गारंटीड कि हाँ सर आपके पेड स्टूडेंट हैं। क्या हैं? पेड स्टूडेंट हैं। और जो यूट्यूब पे हमको जानते हैं वो तो भाई सेवेंटी टू एटी परसेंट प्लस हैं। यूट्यूब पे जाने बीस परसेंट ही ऐसे बच्चे हैं जो किसी यूट्यूब का सहारा नहीं लिए थे, तो वो लोग हमें नहीं जानते थे। लेकिन जो सीएचएस में यूट्यूब ओपन किया था सीएचएस के पर्सपेक्टिव से, वो Study Capital को जाना है, गारंटीड जाना है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही कहना चाहेंगे कि यार प्रिपरेशन करते रहो, जोर लगा के करते रहो। और अगर आपको लेना है हमारा बैच तो बैच के लिए आपको यहाँ पे नंबर दे दे रहे हैं nine three three six two five seven three four five, ये हमारे ऑनलाइन बैच का नंबर है। आप इस पर कॉन्टैक्ट करके ऑनलाइन बैच परचेस कर सकते हैं। और ऑफलाइन लेने के लिए nine five zero double six double two triple one आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो आप ऑफलाइन बैच हमारा परचेस कर सकते हैं और आके यहाँ पे आप बात कर सकते हैं, हमसे मिल सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो wish you all the very best, पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं ऐसे किसी अगली वीडियो में। Bye bye.